नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है दिनीश कुमार दोस्तों एक वर्फिर से मैं आपका स्वागत करता हूँ हमारे यूटूब चैनल पर जहां पर आप ओनलाइन अर्निंग के बारे में और क्रिप्टो कुरंसी की ट्रेडिंग के बारे में सीख सकते हैं दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे पेपल international payment gateway के बारे में जानेंगे कि पेपल के अंदर आप अपने account को जैसे ही log in करते हैं जैसी आप पहलीवार अपने account को बनाते हैं यानी कि रैइश्टर करते हैं उसके बाद आपको करना होता है इसकी टास्क को complete तो वो टास्क आ अगर आप जानना चाहते हैं तो यह वीडियो लाश्ट तक देखते रहें दोस्तों आप जैसे अपने पेपल के अप्वाइंट का अंदर लोगडिन होते हैं कुछ इस तरह से आपका डेस्वोर्ड होता है लोगडिन होने के बाद आपको उपर की तरफ एक बैल का बटन मिलेगा यह है नोटिफिकेशन का बटन आप जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर डोप डाउन मेनू में आपकी सारी नोटिफिकेशन ओपन हो जाएगी अगर आपने पहली बार यहाँ पर आपको बनाया है तो यहाँ पर आपको एक बटन मिलेगा complete your task का यहाँ पर क्लिक करिए जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने आपकी टास्क जो है वो ओपन हो जाएगी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा please verify your information और यहाँ पर एक बटन मिलेगा get started का यहाँ पर आपको क्लिक करना है जिसके आप यहाँ पर क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पर आपको अपना नाम जो है fill up करना है यहाँ पर आप देखें आपको first name डालना है यहाँ पर आपका automatically पड़ा होगा लेकिन अगर आप change करना चाते हैं तो change कर सकते हैं first name यहाँ पर डालना है आपको middle name यहाँ पर डालना है और last name यहाँ पर डालना है अगर आपको middle name नहीं है दोस्तों तो आप यहाँ पर blank छोड़ सकते हैं उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देखे residential address लिखा हुआ, यहाँ पर आप किलिक करेंगे, जैसे आप यहाँ पर किलिक करेंगे, तो जो आपने address account बनाते समय डाला था, वो drop down menu में आपको यहाँ पर दिखाई देगा, आप उसको जो है, select करेंगे बाद दोस्तों, simply यहाँ पर submit पर आप किलिक करेंगे, जैसी दोस्तों यहाँ पर किलिक करेंगे, कुछ इस तरह से आपके सामने इसका interface एक वार फिर से change हो जाएगा, और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा bank account और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा credit and debit card, यानि कि यहाँ पर आप अपना bank account लिंक कर सकते हैं, और यहाँ पर आप अपना credit य bank account यहाँ पर आप किलिक करेंगे, जैसे आप यहाँ पर किलिक करते हैं, कुछ इस तरह से आपके सामने एक page open होगा, और यहाँ पर दोस्तों आपको अपना account number डालना है, और यहाँ पर डालना है आपको अपना IFSC code, जो कि आपके branch का code होगा, तो दोस्तों यह दोनों detail हम यह यहाँ पर fill up करते हैं, और उसके बाद continue पर किलिक करेंगे, जोस्तों हमने यहाँ पर अपना bank account number डाला और यहाँ पर अपना IFSC code डाला, जैसे आप अपना IFSC code डालेंगे, यहाँ पर आपकी bank का नाम automatically आ जाएगा, और आप simply यहाँ पर continue पर किलिक करेंगे, जैसे आप continue पर क सकते हैं, एक message आपको देखने को मिल रहा है, यहाँ पर लिखा है PayPal sent to small deposit, यहाँ कि PayPal आपकी bank account के अंदर दो small deposit करेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो कि होगा, एक रुपे से लेकर के डिर रुपे तक का, और यह deposit दोस्तों आपको 4-6 दिन के अंदर कर दिया जाएगा जो कि आपके account के अंदर deposit होगा, उसके बाद दोस्तों आप simply यहाँ पर confirm in for six day पर क्लिक करेंगे, जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, आपके सामने इस तरह से confirmation pending का option आपको दिखाई दे जाएगा, यानि कि आप आपकी bank जो है add हो चुकी, लेकिन जैसे ही दोस्तों आपक अपनी bank को verified कैसे कराएंगे, उसके लिए आपको इंतियार करना पड़ेगा, अपनी bank के अंदर deposit आने का, जैसी आपके bank account के अंदर deposit आजाते हैं, जो कि छोड़ी छोड़ी deposit होंगे, उसके बाद आपको अपनी bank जो है verified करानी है, तो दोस्तों हम बेट करेंगे अपनी bank के अ को दुरान इस relative और भी जानकर हम आपको provide कराते रहेंगे, अगर आपके इस relative कुछ और question, carriage या suggestion है, तो आप हमें comment box में बता सकते हैं, हम उस relative भी वीडियो बनाने की कोसिस करेंगे, बस आप बने रहे हैं हमारे साथ, तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो like को share करना न भूलें और यहाँ पर click करके हमारे channel को subscribe करें और इस bell icon को भी जरूर दवाएं ताकि online में earnings relative जो opportunity हम आपके लिए लेकर आते हैं, या cryptocurrency की trading relative जो update हम आपके लिए लेकर आते हैं, उनकी notification आपको आपकी email में मिलती रहें और आप किसी बड़ी opportunity या update को मिसने कर पाएं और online में earning का फाइदा उठा सकें, तो दोस्तों मिलेंगे फिर अगले वीडियो में किसी अच्छी news, update या किसी अच्छी प्रोग्राम के साथ, तब तक के लिए take care